काम अधूरा नहीं, पूरा कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ लाइक और शेयर भी करिए। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel THECOPYPEN में। तो आज मैं आपके सामने 3rdSemester का जो एक हमारा एजुकेशन का पेपर है, समावेशी शिक्षा एवं विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा, निर्देशन एवं परामर्श, इस विषय को लेकर हम चर्चा करेंगे। और ये जो इस और इस विषय को जो मैं पूरा कंप्लीट करने वाला हूँ वो हमारी pawanguide से होगी, क्योंकि जो अभी अभी सेकेंड सेमेस्टर का भी एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, तो अक्सर एग्ज़ाम में लगभग लगभग जितने भी क्वेश्चन थे उसमें pawanguide का बहुत बड़ा योगदान था। उसमें काफ़ी ऐसे क्वेश्चन थे जो उससे फंसे हैं, उसमें काफ़ी क्वेश्चन आए हुए हैं और ऑब्जेक्टिव में भी सहायता मिली। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, उन्हीं को लेकर हम उस टॉपिक पे बात करेंगे। बाकी मुझे कुछ एक्स्ट्रा लगेगा कि आपको बताना है तो मैं उसको अलग से उस पर वीडियो बनाऊंगा और आपको प्रोवाइड कराऊंगा वो वीडियो, ठीक है। तो सबसे पहले इस सब्जेक्ट को शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं कि हमें पढ़ना क्या है। हमें समावेशी शिक्षा के अंतर्गत पहला लेसन हमारा शैक्षिक समावेशन से अभिप्राय, जिसे आज हम पढ़ेंगे। दूसरा है विशिष्ट बालक, तीसरा दृष्टिबाधित एवं वाणी बाधित बालक, और इसी प्रकार चौथा श्रवण बाधित बालक, पांचवा मानसिक मंद बालक, अवधारणा, परिभाषा, पहचान तथा विशेषताएं। तो ऐसे ही इसी क्रम में आगे हम आगे अगला लेसन देखते हैं तो पता चलता है कि आगे है समावेशन के लिए आवश्यक उपकरण, सामग्री, विधियाँ, टीएलएम, टीएलएम एवं अभिवृत्तियाँ, ठीक। तो इसी प्रकार समावेशित बच्चों के अधिगम जांचने हेतु आवश्यक टूल्स एवं तकनीकी, समावेशित बच्चों के लिए विशेष शिक्षण विधियाँ एवं ब्रेल लिपि, समावेशित बच्चों हेतु निर्देशन, समावेश, समावेशी बच्चों हेतु परामर्श की अवधारणा, परामर्श में सहयोग देने वाले विभाग, संस्थाएं, बाल अधिगम में निर्देशन एवं परामर्श का महत्व। और उसके बाद इस पूरे लेसन को मिला के कुछ इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी हैं, उनको उन पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो दोस्तों हम अपना आज पहला लेसन शुरू करते हैं। तो पहला लेसन है हमारा शैक्षिक समावेशन से अभिप्राय। शैक्षिक समावेशन से अभिप्राय को समझने से पहले सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि जो समावेशी शिक्षा होती है वो क्या होती। तो दोस्तों जो समावेशी शिक्षा होती है उसको हम लोग इंग्लिश में INCLUSIVEEDUCATION, INCLUSIVEEDUCATION बोलते हैं, ठीक। तो इस सबसे पहले हम ये तो नॉर्मल सी चीज़ है कि किसी चीज़ को जानिए तो सबसे पहले उस शब्द के अर्थ को समझिए, ठीक। तो सबसे पहले हम इस पेपर के बारे में जान लेते हैं कि समावेशी शिक्षा जो हमारा पेपर उस वो समावेशी शिक्षा का क्या मतलब होता है। तो बात ये है कि जब पहले काफ़ी टाइम पहले जो शिक्षा होती थी वो सभी के लिए उपलब्ध नहीं थी, ये तो आप लोग को पता ही होगा, ठीक। तो अब आप ही सोचिए कि अगर शिक्षा सभी के लिए उपलब्ध नहीं होगी तो समाज कैसा होगा, ठीक। कोई सामान्य बालक है भाई, उसको शिक्षा मिल रही है, लेकिन उसी जगह कोई दिव्यांग बालक है वो पैर से चल नहीं पा रहा है या फिर बोलने में असमर्थ है या सुनने में असमर्थ है, ठीक, तो ऐसे दिव्यांग बालकों की शिक्षा का कोई प्रबंध नहीं था। तो इसीलिए एक अवधारणा विकसित की गई जो समावेशी शिक्षा थी, ठीक। इसके अंतर्गत क्या किया गया कि शिक्षा में पहले जहाँ सामान्य बालक के लिए ही थी, अब उनमें क्या किया गया कि सामान्य बालकों के साथ साथ दिव्यांग बालक और विशिष्ट बालक को साथ में शिक्षा दी जाएगी, यानी सबको सबको साथ में शिक्षा दी जाएगी। इससे क्या होगा कि सहयोग की भावना विकसित होगी और जो दिव्यांग बालक हैं और जो विशिष्ट बालक उनमें कोई हीन भावना उत्पन्न नहीं होगी कि उन्हें शिक्षा से दूर रखा गया, ठीक। तो लेकिन जब शुरुआत में जब वो समावेशी शिक्षा शब्द आया था, ठीक, या फिर इसकी परिकल्पना हुई थी, तो इनमें सिर्फ विशेष बालकों के लिए थी, ठीक, इनमें सिर्फ विशेष बालकों की शिक्षा का प्रबंध था। लेकिन धीरे धीरे क्या किया गया कि इसमें सामान्य बालक, दिव्यांग बालक और विशिष्ट बालक को सम्मिलित कर दिया गया। तो ये थी हमारी समावेशी शिक्षा। अगर हम एक लाइन में बोलें कि समावेशी शिक्षा है क्या, तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है कि सभी प्रकार के विद्यार्थियों, उनमें सामान्य भी आएंगे, दिव्यांग भी आएंगे या विशिष्ट बालक भी आप मान लीजिए, ठीक, इन सभी बालकों को बिना किसी सामाजिक भेदभाव के एक साथ एक समान शिक्षा प्रदान करना, यही हमारी समावेशी शिक्षा कहलाता है, बस, ठीक। और समावेशी, अगर समावेशी शब्द की हम लोग बात करें तो समावेशी शब्द का जो अर्थ है वो होता है शामिल होना, ठीक, इसका मतलब होता है शामिल होना, ठीक, इसमें सब प्रकार के बच्चे शामिल हो जाते हैं। तो यहाँ पे समावेशी जो शिक्षा है उसका अर्थ आप लोग समझ गए होंगे कि हम समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं। और इसी प्रकार हम इस लेसन में आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमारा पहला प्रश्न है, ठीक, कि शैक्षिक समावेशन से आप क्या समझते हैं, उद्देश्यों की चर्चा कीजिए। ये देखिए हमारा 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक, तो इसका उत्तर हम लोग पढ़ लेते हैं। तो उत्तर दिया हुआ है कि शैक्षिक समावेशन से आशय उस शिक्षा व्यवस्था से होता है जो कि छात्र विशेष को उसकी शारीरिक असामान्यता के अनुरूप प्रदान की जाती है। शैक्षिक समावेशन किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं होता, वरन उन सभी छात्रों के लिए भी होता है जो सामान्य वातावरण में कार्य नहीं कर सकते। तो शैक्षिक, अभी मैंने समावेशी शिक्षा बताई, उससे भी साफ स्पष्ट हो गया था कि सभी प्रकार के जब बालकों को एक साथ पढ़ाएंगे तो सबको जिस चीज़ की अनिवार्यता होगी उसी अनुरूप उसी अनुरूप पढ़ाया जाएगा, क्योंकि इस समय जो शिक्षा है वो बाल केंद्रित शिक्षा है, ठीक। तो वही इस को, को जो उत्तर दिया हुआ है वही उस उत्तर में भी कह रहा है कि जो शैक्षिक समावेशन से आशय है वो एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था से होती है कि जो भी छात्र विशेष है, ठीक, उसकी शारीरिक असामान्यता के अनुरूप प्रदान की जाएगी। अब जैसे मान लीजिए कि आ, कोई दिव्यांग बच्चा है, वो आँखों से देख नहीं पाता, ठीक, तो वो तो उसके लिए क्या आप ब्रेल लिपि से उसको ब्रेल लिपि से उसको पढ़ाएंगे, ठीक। तो ऐसे ही जितने भी जिस जिस तरह के बालक हैं उनको उसी प्रकार से शिक्षा ग्रहण कराई जाएगी, ठीक। और ये जो है किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं है, बल्कि ये सभी छात्रों के लिए होता है जो अपने सामान्य वातावरण में कार्य नहीं कर पाते, ठीक। तो आशा करता हूँ कि ये जितना भी अभी मैंने आपको बताया समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग पढ़ते हैं कि समावेशी शिक्षा के उद्देश्य क्या-क्या होते हैं। तो कोई भी अवधारणा आती है तो सामान्यतः नॉर्मल सी बात है कि उसके उद्देश्य तो होंगे ही। तो हम इसको मैं जल्दी से पढ़ लेता हूँ, जहाँ समझाने की बात होगी मैं आपको समझा दूंगा। यहाँ लिखा है कि समावेशी शिक्षा तथा सामान्य शिक्षा के उद्देश्य लगभग समान होते हैं। जैसे देश का विकास बालकों को उपयुक्त शिक्षा के द्वारा मानवीय संस्थाओं का विकास, नागरिक विकास, समाज का पुनर्गठन तथा व्यावसायिक कार्यकुशलता आदि प्रदान किया जाता है। इन उद्देश्यों के अतिरिक्त समावेशी शिक्षा के अन्य उद्देश्यों का भी वर्णन निम्नलिखित है। तो यहाँ पे एक सामान्य शिक्षा निकल के आई और एक समावेशी शिक्षा निकल के आई, ठीक। तो समावेशी शिक्षा के बारे में मैंने आपको बता दिया है। सामान्य शिक्षा जो सामान्यतः बालकों को प्रदान की जाती है, सामान्य बालकों को प्रदान की जाती है। हम्म, तो दोनों, अब भाई शिक्षा है तो दोनों के उद्देश्य समान ही होंगे, लेकिन समावेशी शिक्षा का उद्देश्य आप यहाँ पढ़ रहे हैं तो आपको कुछ अलग से भी पढ़ना होगा। तो पहला है कि शारीरिक अक्षमता रखने वाले बालकों के, मतलब कि जो बालक शरीर से दिव्यांग है, ठीक, उनके माता-पिता को निपुणता तथा कार्य कुशलता के बारे में समझाना तथा बालकों के समक्ष आने वाली समस्याओं एवं कमियों का समाधान करना। तो इस पॉइंट के अंतर्गत कि जो भी बालक दिव्यांग हैं, भाई उनके माता-पिता हैं, तो उनके माता-पिता मान लीजिए किसी गांव से रिलेटेड है, उनको जानकारी नहीं है, ठीक, तो इसका उद्देश्य ये हुआ, ये हुआ कि उनको निपुणता तथा कार्यकुशलता के बारे में समझाया जाए, जिससे कि कोई भी समस्या आए बालकों के समक्ष तो वो उसको दूर कर सके। ऐसे ही हमारा दूसरा पॉइंट है कि शारीरिक विकृत बालकों की विशेष आवश्यकताओं की सर्वप्रथम पहचान करना तथा उनका निर्धारण करना। इसे तो साफ लिखा है कि जो भी बालक शरीर से विकृत है उसकी आवश्यकताओं की सर्वप्रथम पहचान करना, ये तो ज़रूरी भी होता है, ठीक। तो अगला पॉइंट हमारा है नंबर तीन, शारीरिक दोष की स्थिति के बढ़ने के पहले ही रोकने के उपाय तथा बालकों के सीखने की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए कार्य करने की नवीन विधियों द्वारा प्रशिक्षण देना। तो इस पॉइंट से आपको समझ में आ ही गया होगा कि अगर कोई शारीरिक विकृति है वो बढ़ रही है तो उसको बढ़ने मत दीजिए, आप उसकी पहचान करिए और उसको रोकिए, ठीक। चौथा पॉइंट है शारीरिक रूप से अक्षमता वाले बालकों का पुनर्वास किया जाना चाहिए। और इसी प्रकार पांचवा है, शारीरिक रूप से विकृत बालकों की शिक्षण समस्याओं की जानकारी एकत्रित करना तथा सुधार के लिए सामूहिक संगठन की तैयारी करना। तो ये पाँचों पॉइंट सिंपल से हैं, आप इनको पढ़ लीजिए तो आपको समावेशी शिक्षा के उद्देश्य से पता चल जाएँगे, ठीक, कि शारीरिक की मतलब अभी जो मैंने बताया, ठीक, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग प्रश्न दो पे चलते हैं। तो इसमें आपको समावेशी शिक्षा का अर्थ बताया गया है। तो क्वेश्चन है कि समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या है, ठीक। तो आप पहले ही एक नॉर्मल सी परिभाषा जान चुके हैं, ठीक, लेकिन यहाँ पे जो लिखी हुई उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। तो समावेशी शिक्षा का अर्थ है छात्रों को सार्थक शिक्षा अनुकूलतम पर्यावरण में उपलब्ध कराई जाए। मतलब कि जब हम शिक्षा प्रदान करते हैं तो वो सार्थक होनी चाहिए ना, निरर्थक तो होनी नहीं चाहिए, ठीक, कि उसका उद्देश्य होना चाहिए जिससे वो बालक के विकास में सहायक सिद्ध हो। और शिक्षा के लिए एक पर्यावरण विकसित किया जाना चाहिए, एक अनुकूलतम पर्यावरण विकसित किया जाना चाहिए जहाँ बालक शिक्षा को ग्रहण कर सके, ठीक, और अपने जीवन को सफल बना सके। यह एक ऐसी शिक्षा पद्धति है जो यह तय करती है कि प्रत्येक बालक को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले, ठीक। तो यहाँ से कौन सी शिक्षा मिले? गुणवत्तापूर्ण, ठीक, इतना समझ में आया। और इसमें योग्यता, शारीरिक अक्षमता, भाषा, संस्कृति, पारिवारिक पृष्ठभूमि तथा उम्र किसी भी प्रकार का अवरोध पैदा ना करें। इसका मतलब ये हुआ कि बालक की शिक्षा में अगर ये जितने भी यहाँ पे कारण लिखे हुए, योग्यता, शारीरिक अक्षमता, भाषा, संस्कृति, पारिवारिक पृष्ठभूमि, उम्र, मतलब शिक्षा के प्राप्त में इन लो, इन ये जितने भी पॉइंट हैं इनका किसी भी प्रकार से अवरोध ना रहे, ठीक। तो ये भी समावेशी शिक्षा का अर्थ है कि इन अवरोधों को दूर करना और बालक को शिक्षा प्रदान करना। अब अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं तो है समावेशी बालकों की विशेषताएं। तो यहाँ पे समावेशी बालकों की विशेषताएं आप पढ़ेंगे। तो पहला है समावेशी बालक शारीरिक, मानसिक, सामाजिक तथा भावात्मक रूप से पूर्णतः एक दूसरे से भिन्न होते हैं। ये तो पॉइंट है क्योंकि बालक कितने भी बालक कोई एक समान तो होगा नहीं, कोई शारीरिक रूप से भिन्न होगा, कोई मानसिक रूप से भिन्न होगा, कोई सामाजिक रूप से भिन्न होगा, तो कोई भावात्मक रूप से भिन्न होगा, ठीक। ये पॉइंट समझ में आया। दूसरा पॉइंट है कि समावेशी बालकों के गुण तथा स्वरूप सामान्य बालकों से भिन्न होते हैं, ठीक। तो समावेशी बालकों के जैसे गुण, समावेशी बालक जैसे कोई बालक है, ठीक, या कोई समावेशी बालक में जैसे विशिष्ट बालक आ गए, तो विशिष्ट बालक है या तो अभी मैंने बताया कि विशिष्ट बालक और दिव्यांग बालक, ठीक, तो वो तो सामान्य बालकों से अलग दिखते ही हैं, ठीक, ये तो आप देखे ही होंगे। और कुछ विशिष्ट बालक होंगे जो जिनकी मान लीजिए बुद्धि लब्धि 140 के ऊपर होगी, वो काफ़ी पढ़ने में तेज़ होंगे, या उसमें ही आ जाते हैं कि कुछ जिनकी बुद्धि एकदम न्यून होगी, ठीक। तो अपवाद हो सकता है। बाकी आप जिस पॉइंट पे ध्यान दीजिए कि समावेशी बालकों के गुण तथा स्वरूप सामान्य बालकों से भिन्न होते हैं, ये तो ठीक है, ये ये विशेषता है। तीसरा है कि समावेशी बालकों का जो विकास सामान्य बालकों की अपेक्षा तीव्र गति से होता है, ठीक। समावेशी बालकों का जो विकास होता है वो सामान्य बालकों की अपेक्षा तीव्र गति से होता है। चौथा पॉइंट है कि समावेशी बालकों की समझने की शक्ति अन्य बालकों से भिन्न होती है, ठीक, ये पॉइंट आपको आया समझ में। और पांचवा है, एक समावेशी बालक की अधिकतम सामर्थ्य के विकास के लिए उसे विद्यालय की कार्यप्रणाली तथा उसके साथ किए जाने व्यवहार में परिवर्तन की आवश्यकता होती है, ठीक। तो पांचवा पॉइंट कहता है कि एक समावेशी बालक की अधिकतम सामर्थ्य के विकास के लिए, मतलब उसके सामर्थ्य के अधिकतम विकास के लिए अब विद्यालय की कार्यप्रणाली, मतलब शिक्षक अगर उस बालक को सही से पढ़ाएगा, उसके साथ सही से व्यवहार करेगा, तो वो काफ़ी अच्छा सीख सकता है और शिक्षक के द्वारा खुद का विकास भी कर सकता है। तो वही चीज़ इस पॉइंट में कहा गया है कि एक समावेशी बालक की अधिकतम सामर्थ्य के विकास के लिए उसे विद्यालय की कार्यप्रणाली तथा उसके साथ किए जाने वाले व्यवहार में परिवर्तन की आवश्यकता होती है, ठीक। तो अब हम आगे चलते हैं कि यहाँ पे चौथा क्वेश्चन कहता है कि समावेशी बालकों हेतु चलाई जा रही कार्य योजनाओं एवं नीतियों के बारे में बताइए, ठीक। तो कुछ ऐसी नीतियाँ हैं, कुछ ऐसी योजनाएँ हैं जो समावेशी बालकों हेतु चलाई गई हैं, तो उनको हम लोग पढ़ते हैं। पहला है कि समावेशी बालकों की योग्यता को और अधिक जागृत करने के लिए निःशुल्क व उपयुक्त शिक्षा की व्यवस्था की जाए, ठीक। तो हमारी जो शिक्षा है वो निःशुल्क है, ठीक, और इसी शिक्षा की व्यवस्था की बात की गई है मैं ना। तो अब दूसरा पॉइंट है कि बाधित बालकों तथा सामान्य बालकों की शिक्षा का स्वरूप एक समान रखा जाए। ये भी समा ये भी समावेशी शिक्षा इस बात पे भी जोर देती है और ऐसी योजनाएँ भी चल रही हैं। तीसरा है कि अपंग बालकों को भी सामान्य बालकों के साथ ही शिक्षा दी जाए। चौथा है दृष्टि बाधित, वाणी बाधित तथा श्रवण बाधित बालकों को जहाँ तक संभव हो सामान्य बालकों के साथ ही शिक्षा दी जाए। इसी प्रकार पांचवा है कि भावात्मक रूप से विकृत तथा प्रतिभाशाली सृजनात्मक बालकों को भी सामान्य बालकों की शिक्षा संस्था में प्रवेश दिया जाए, ठीक। तो ये जो है ये जो कार्य योजना एवं नीतियों के बारे में ये कुछ पॉइंट्स थे, ठीक। आगे बढ़ते हैं कि यदि इन बालकों को थोड़ा सा संवेगात्मक प्रभाव प्राप्त होगा तो ये बालक भी सामान्य बालकों की भांति अपना जीवन व्यापन कर सकेंगे, ठीक। तो और सन 1978 में राष्ट्रीय अनुसंधान परिषद ने समावेशी बालकों के लिए कुछ प्रावधान प्रस्तुत किए जो अग्रलिखित है। तो यहाँ पे प्रावधान है, उनको आप पढ़ेंगे। तो पहला है कि समावेशी तथा सामान्य बालकों को एक ही कक्षा में प्रवेश, ठीक है। आवश्यकता के अनुसार विकृत बालकों का विशिष्ट कक्षा में प्रवेश, ठीक। शिक्षा कार्यों के लिए संसाधन उपलब्ध कराना, ठीक। शिक्षा कार्य के लिए संसाधन होना बहुत ज़रूरी है और विकृत बालकों के लिए पुनर्वास सुविधा देना, ठीक है। सामान्य पाठ्यक्रम लेना तथा आवश्यकता अनुसार विकृत बालकों के पाठ्यक्रम में परिवर्तन करना, ठीक। ये भी पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। छठवां है कि पाठ्यक्रम में प्रवेश निर्धारण के लिए शिक्षण विधियों एवं सामग्री का प्रयोग तथा समायोजन करना। सातवां है कि शिक्षण में आवश्यकता अनुसार सहायक उपकरण तथा सामग्री का उपयोग करना, ठीक। तो ये कुछ बालकों के लिए कुछ प्रावधान प्रस्तुत किए थे, ये कुछ प्रावधान है, ठीक। तो यहाँ पे लघुत्तरी खत्म हो चुका। अब हम लोग अति लघुत्तरी क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि शिक्षक प्रशिक्षुओं को शिक्षण अवधि में समावेशी शिक्षा पर आधारित दो उद्देश्य लिखिए, ठीक। तो अब शिक्षक प्रशिक्षुओं को बोल रहा को प्रशिक्षण अवधि में, ठीक, जैसे शिक्षक प्रशिक्षु होते हैं, ठीक, वो प्रशिक्षण अवधि में समावेशी शिक्षा पर आधारित प्रशिक्षण के दो उद्देश्य उनके कौन कौन से हो सकते हैं। सबसे पहले तो अगर कोई जो शिक्षक प्रशिक्षु है उसे समावेशित बालकों को समझने के लिए समावेशी बालकों की क्षमताओं, रुचियों तथा समस्याओं से परिचित होना परिचित होना पड़ेगा, तभी तो वो समझेगा ना समावेशी शिक्षा के बारे में, समावेशी बालकों के बारे में, तभी वो उसके अनुरूप उनको शिक्षा दे सकेगा। ऐसे ही दूसरा पॉइंट है कि वे समावेशी बालकों के प्रति धैर्यवान हो सकें, ठीक। शिक्षक जैसे समावेशी कोई बालक है, मान लीजिए कि कोई बालक दिव्यांग है या है ना, और शिक्षक उसको पढ़ा रहा है, अब उसको नहीं समझ में आया, एक बार नहीं समझ में आया, दो बार नहीं समझ में आया, तो शिक्षक को उसको दंडित नहीं करना चाहिए, और बल्कि इसकी जगह ये करना चाहिए कि वो उसके प्रति धैर्यवान बने, जिससे कि उसको भी ये डर न रहे कि शिक्षक हमें दंड देगा, ठीक। तो समावेशी बालकों के प्रति धैर्यवान हो सके, ठीक। ये पॉइंट थे, दो पॉइंट। दूसरा क्वेश्चन है कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस प्रकार के बच्चे आते हैं, तो ये उसका उत्तर साफ है कि शारीरिक अक्षमता, मानसिक अयोग्यता, भावनात्मक एवं व्यवहारिक विकारों, बौद्धिक भिन्नता वाले बच्चे आते हैं। ये 2016 में पूछा भी गया है। तीसरा कि समावेशी शिक्षा तथा सामान्य शिक्षा के उद्देश्य बताइए। तो समावेशी शिक्षा तथा सामान्य शिक्षा के उद्देश्य लगभग समान होते हैं, जैसे देश का विकास बालकों को उपयुक्त शिक्षा के द्वारा, मानवीय संस्थानों का विकास, नागरिक विकास, समाज का पुनर्गठन तथा व्यावसायिक कार्यकुशलता आदि प्रदान किया जाना है, ठीक। तो ये इसके उद्देश्य थे। समावेशी बालकों की पहचान क्यों आवश्यक है, ये हमारा अगला क्वेश्चन है। तो अधिकांश बाधित बालक विद्यालय तथा समाज में बिना पहचाने रह जाते हैं, चाहे वे स्कूल जाते हैं अथवा नहीं। इसके परिणाम स्वरूप वे अपनी कार्य क्षमताओं तथा प्रतिभाओं का पूर्ण रूप से विकास नहीं कर पाते। अतः ऐसे बालकों के लिए ऐसे अध्यापकों की आवश्यकता होती है कि वे बाधित बालकों की पहचान कर सकें। ये बालकों के व्यवहार द्वारा उन्हें आसानी से पहचान लेते हैं। ठीक, तो इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया कि समावेशी बालकों की पहचान क्यों आवश्यक है। अब जैसे कोई बालक दिव्यांग है या विशिष्ट बालक है तो वो समाज की उस एक लेवल होता है या एक सामान्य बच्चों का लेवल होता है, उस लेवल तक नहीं आ पाता, ठीक, या उसके अंदर कुछ हेजिटेशन रहती है, ठीक, तो वो क्या करता है कि वो पीछे ही रहता है। तो इसके निराकरण के लिए कि एक ऐसा शिक्षक होना चाहिए जो उनके अंदर इस कमी को पहचान सके, ठीक है, और इस कमी को दूर कर सके, और सभी जो एक शिक्षा का समान स्तर होता है उसके अनुरूप उसको शिक्षा प्रदान करके सामान्य बालकों के स्तर के बराबर लाने का प्रयास करे, ठीक। तो इसलिए हमें समावेशी बालकों की पहचान होनी ज़रूरी है। पांचवा है कि विद्यालय में समावेशी शिक्षा प्रदान किए जाने में अध्यापक की क्या भूमिका है, ठीक। तो समावेशी बालकों में कुछ विशिष्ट प्रवृत्तियाँ होती हैं, जैसे कि ये अंतर्मुखी होते हैं, ठीक, अंतर्मुखी, जैसे आपने फर्स्ट फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा होगा कि युंग ने जो तीन प्रकार से डिवाइडेशन किया था ना कि अंतर्मुखी, बाह्यमुखी, तीन प्रकार के बालक, अंतर्मुखी, बाह्यमुखी और उभयमुखी, ठीक। तो यही वो अंतर्मुखी है कि अपने विचारों को खुद तक ही रखते हैं और निराशावादी होते हैं, सामवेगिक, स्थिर, शर्मीले, निष्क्रिय, आत्मकेंद्रित, चिंताग्रस्त। तो ये इतनी बातें यहाँ पे लिखी गई हैं, ठीक। अगर इन बातों को हम अपने ध्यान में रखते हैं और ये बालकों पर अप्लाई करके देखते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि कैसा बालक है। और ये कभी-कभी उग्र भी हो जाते हैं और एकाकी भावना रखते हैं, मतलब अकेले में रहते हैं, ज़्यादा किसी से बातचीत करना पसंद नहीं करते, ठीक। तो इनके लिए अध्यापक सर्वप्रथम इनकी पहचान करता है, तत्पश्चात इनकी पहचान के पश्चात इनकी शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। अध्यापक की सबसे बड़ी भूमिका इनकी पहचान करना है। पहचान की विधियाँ हैं, पहचान की विधियाँ हैं, तो ये कुछ विधियाँ हैं जिनके द्वारा अध्यापक ऐसे बालकों का बालकों को पहचान कर सकता है। निरीक्षण द्वारा, चिकित्सकीय परीक्षण द्वारा, मानसिक परीक्षण द्वारा, व्यवहार के परीक्षण द्वारा, शैक्षिक परिणामों के द्वारा, ठीक। तो I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। अगला चलते हैं, समावेशी शिक्षा सामान्य शिक्षा से किस प्रकार भिन्न है। अभी आपने दोनों की भिन्नता को पहले भी पढ़ा है, एक बार फिर पढ़ लेंगे। समावेशी शिक्षा शारीरिक, मानसिक तथा प्रतिभाशाली तथा विशिष्ट गुणों से युक्त बालकों पर अपनाई जाती है, लेकिन यह शिक्षा सामान्य बालकों को शिक्षण नहीं देती। समावेशी शिक्षा सामान्य बालकों की शिक्षा से सर्वथा भिन्न है। इस शिक्षा के ऐसे घटकों का सम, घटकों को सम्मिलित किया जाता है जो सामान्य बालकों के कार्यक्रमों के साथ साथ विशिष्ट भी होते हैं।
माफ़ कीजिएगा। तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन था कि समावेशी शिक्षा सामान्य शिक्षा से किस प्रकार भिन्न है, तो सामान्य शिक्षा होगी सामान्य बालकों के लिए होगी, लेकिन समावेशी शिक्षा जो होगी वो सामान्य प्लस दिव्यांग और विशिष्ट बालकों के लिए होगी। ठीक, तो समावेशी शिक्षा का जो स्तर है वो ज़्यादा बड़ा है। अगला है कि समावेशी बालक किस प्रकार के होते हैं। ठीक, तो उत्तर है कि शैक्षिक समावेशी से अभिप्राय उन सभी बालकों को प्रदान की जाने वाली शिक्षा से है जो अपवंचित वर्ग, भाषा, धर्म, जाति, क्षेत्र, वर्ण, लिंग तथा शारीरिक एवं मानसिक दक्षता से ग्रसित है। इस प्रकार के छात्र प्रतिभाशाली एवं शारीरिक रूप से अक्षम दोनों हो सकते हैं। ठीक, तो ये था क्वेश्चन। और इसी के साथ जो हमारा लेसन था, पहला लेसन शैक्षिक समावेशन से अभिप्राय, ये समाप्त होता है। अगर आपको इनमें कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कर सकते हैं। बाकी मैंने समझाने का प्रयास पूरा किया है। और ये जितने भी क्वेश्चन हैं पिछले प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, तो आप इनको एक बार फिर से स्क्रीनशॉट लेकर भी पढ़ सकते हैं। जिनके पास पवन की गाइड नहीं है वो यूट्यूब का सहारा ले सकते हैं। ठीक, ऐसे ही आप एक बार फिर से रिवीजन कर सकते हैं तो आपको समझ में आ जाएगी समावेशी शिक्षा क्या है।